Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, उत्तर प्रदेश की उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ भर्ती का आज अंतिम परिणाम जारी कर दिया गया है। और आगे बताने से पहले इन सभी को और आपको आने वाले भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वाली भर्ती का अंतिम परिणाम आ चुका है। बहुत से हमारे स्टूडेंट्स भी थे जिनका इस लिस्ट में नाम आया है और उन्होंने All India Students Community के नाम को रोशन किया है। तो आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आपको याद होगा उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वाली भर्ती का सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी को एग्जाम हुआ था और जिन लोगों ने टॉप किया है उनके बारे में भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा और क्या प्रॉब्लम रहेगी अब वो भी बताने वाला हूं। प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन जिनको मिल चुका है, लिस्ट में नाम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जॉब पे आप जाओगे, लेकिन थोड़ा सा एक अड़चन है वो भी बताऊंगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, तेईस लाख, तेईस लाख फॉर्म भरे गए थे, तेईस लाख ने आवेदन किया था, बीस लाख के आसपास स्टूडेंट्स ने इस पेपर को दिया था, जिसमें से वैकेंसी के ढाई गुना लगभग एक लाख तेईस हजार बच्चों को फिजिकल के लिए बुलाया गया था। और अब उनचास हजार पाँच सौ अड़सठ की इस भर्ती का अंतिम परिणाम जो है जारी कर दिया गया है। और टॉप किया है गाजीपुर के gulshan kumar ने। गाजीपुर के gulshan kumar ने टॉप किया है बॉयज में। गाजीपुर के हैं gulshan kumar, गाजीपुर के gulshan kumar ने टॉप किया है। उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं उनके आने वाले फ्यूचर के लिए। और महिलाओं में हरदोई की antima, हरदोई की antima है, उन्होंने टॉप किया है। अब जैसा कि मैंने बताया था, एक छोटी सी प्रॉब्लम है, और प्रॉब्लम क्या है कि इसी न्यूज के साथ एक न्यूज और आई है कि यूपी में ट्रेनिंग सेंटर पे कोई जगह नहीं बची हुई है कि इनकी ट्रेनिंग कराई जा सके। सुनने में आ रहा है कि दो हज़ार इक्कीस तक, दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक कोई भी ट्रेनिंग सेंटर खाली नहीं है। तो अब ये देखना बाकी होगा कि इनकी ट्रेनिंग कहां पर कराई जाती है, क्योंकि जितने भी ट्रेनिंग सेंटर है वो सारे के सारे उनमें दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक कोई जगह नहीं बची हुई है। और इससे एक सवाल उठता है आने वाली भर्ती के लिए कि आने वाली भर्ती कब आएगी, ये देखना दिलचस्प होगा। तो फिर से आप सभी को शुभकामनाएं देता हूं और वेट करेंगे कि अगली भर्ती जल्दी आए ताकि और जो स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं उन्हें जल्दी मौका मिले। लेकिन ये सोचना और समझना थोड़ा आप वो समझ सकते हैं कि दो हज़ार इक्कीस दिसंबर तक अगर जगह नहीं है तो अगली वैकेंसी शायद जल्द देखने को ना मिले। फिर भी आप लगे रहें, मेहनत करते रहें, आपका भविष्य जरूर उज्जवल होगा। आपको आने वाले भविष्य में बहुत कुछ आ, मिलेगा जो आप चाहते हैं। तो आने वाले भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और शुभकामनाएं उनको जिन्होंने All India Students Community का नाम रोशन किया है। मैं फिर से चाहूंगा एक बार कमेंट्स करके सारे के सारे स्टूडेंट्स बताएं जो All India Students Community से पढ़े और जिनका सिलेक्शन हो गया, एक बार सभी बताएं ताकि लगे कि हाँ उन्होंने कुछ किया और आपकी मेहनत देखकर और लोग भी प्रेरित हो। Thank you. जय हिंद, जय भारत।